Hello guys, welcome back to my channel styling Diva. So आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ ये Karwachuth का ग्लोई डुई मेकअप लुक। आप Karwachuth पे कोई ब्लू ड्रेस पहन रहे हैं तो आप ये वाला लुक क्रिएट कर सकते हैं। सो I hope आपको ये लुक अच्छा लग रहा हो। तो फटाफट से देखते हैं हमने ये लुक कैसे क्रिएट किया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड फैमिली के साथ। एंड चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, सबसे पहले मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करूँगी और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ almond and honey moisturiser cream. इसे मैं अपने पूरे फेस पे अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूँगी। काफ़ी अच्छी moisturizer cream है, काफ़ी अच्छे से आपके फेस को मॉइस्चराइज़ कर देती है। तो मैं अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ Patanjali का aloe vera gel as a primer. मैं इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। काफ़ी अच्छी जेल है, काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर देती है और एक ग्लो प्रोवाइड कर देती है और आपके मेकअप को काफ़ी टाइम तक टिकाने में भी हेल्प करती है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ हिमालय का लिप बाम और इसे मैं अच्छी तरीके से अपने लिप्स पे अप्लाई कर लूँगी। लिप बाम अप्लाई करने से आप जब लिपस्टिक अप्लाई करते हैं तो आपकी लिप्स जो है मॉइस्चराइज हो जाती है, जिससे आपकी लिपस्टिक ईजिली लग जाती है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ओलिविया का पैन स्टिक, शेड है ज़ीरो सिक्स peach rose. इसे मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। काफ़ी अच्छी पेन स्टिक है, वाटरप्रूफ पेन स्टिक है और इसमें आपको एस पी एफ फिफ्टीन और पी ए ट्रिपल प्लस भी मिल जाता है। तो मैं अच्छी तरीके से इसे अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ एम एन की आईब्रो पेंसिल और इसकी हेल्प से मैं अपनी आईब्रो फिल कर लूँगी। काफ़ी अच्छी पेंसिल है और इसमें मेरा शेड है ज़ीरो ज़ीरो वन। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का compact powder, शेड है स्किन और इसकी हेल्प से मैं अपने पूरे फेस को सेट कर लूँगी और अपने नेक पे भी अप्लाई कर लूँगी सेम कॉम्पैक्ट को। अब मैं बॉन्जोर की ब्लू काजल ले रही हूँ और इसे मैं अपनी आईलिड्स पे अप्लाई करूँगी और एक स्मचर ब्रश की हेल्प से स्मच कर दूँगी। ऐसा करने से आपकी स्मोकी आईज काफ़ी अच्छी निकल के आती है। तो मैं अच्छी तरीके से इसे स्मच कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ Shryoan का eyeshadow palette ले रही हूँ, इसमें से ये रॉयल ब्लू कलर लेकर इस काजल के ऊपर लगाऊँगी और धीरे धीरे इसे ब्लेंड करती जाऊँगी।
इससे आपका काजल भी लॉन्ग लास्टिंग होगा और आपका स्मोकी आइज़ भी काफ़ी डार्क निकल के आएगा। उसके बाद मैं सेम पैलेट से ये ब्राउन कलर लूँगी और अपनी क्रीज लाइन पे अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी। अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है सारे कलर्स के साथ ताकि एक स्मोकी इफ़ेक्ट दे। उसके बाद मैं सेम बॉन्जोर के काजल को अपने लोअर लैश पे भी अप्लाई करूँगी, अपने हाफ़ लोअर लैश पे अप्लाई करूँगी और एक स्मचर ब्रश की हेल्प से इसे भी स्मच कर लूँगी। उसके बाद सेम पैलेट से वही ब्राउन कलर लेकर मैं अपने लोअर लैश पे अप्लाई कर लूँगी। अब मैं ब्लश लगाऊँगी और उसके लिए मैंने यूज़ किया है Swiss beauty का फोर कलर blush palette और इसमें से एक डार्क कोरल कलर लेकर मैं अपने चिक्स पे अप्लाई कर रही हूँ। काफ़ी पिगमेंटेड पैलेट है और मेरी फेवरेट पैलेट है ये। तो मैं अच्छे तरीके से अपने चिक्स पे अप्लाई करूँगी, थोड़ा सा नोज़ एंड चिन पे भी अप्लाई करूँगी ताकि एक नेचुरल लुक दे। अब मैं यूज़ कर रही हूँ Cololook का हाइलाइटर, इसमें मेरा शेड है ज़ीरो थ्री और इसे एक फ़ैन ब्रश की हेल्प से अपने चिक्स पे, चिन पे, क्यूपिड बो पे, ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, सेंटर ऑफ द फोरहेड पे अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद एक स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से अपने ब्राउ बोन पे और अपने इनर कॉर्नर्स पे अप्लाई कर लूँगी हाइलाइटर को। काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है, काफ़ी अच्छे से ग्लो करता है। तो मैं इसे अपने इनर कॉर्नर्स पे थोड़ा हैवी करके लगाऊँगी। अगर आप स्मोकी आइज़ करते हैं तो अपने इनर कॉर्नर्स को अच्छी तरीके से हाई हाईलाइट करें, काफ़ी अच्छा लुक आता है इससे। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ इनेबो की लिप क्रियॉन, शेड है इलेवन। काफ़ी अच्छी न्यूड लिपस्टिक है ये, तो मैं अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूँगी इसे। एंड ये है मेरा फाइनल लुक गाइस। अगर आपको मेरा लुक अच्छा लग रहा हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी जितनी भी न्यू वीडियोस है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। And bye bye.